Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग से समीक्षाधिकारी और सहायक समीक्षाधिकारी की यानी कि आरओ और एआरओ 2023 की जो भर्ती है वो आई हुई थी और इसका जो अब एग्ज़ाम है वो आपका 11 फरवरी को प्रस्तावित है। तो निश्चित तौर पर आप लोग एकदम तैयार होंगे इसके लिए और एकदम जितना आपको जोर लगाना था उतना लगा चुके हैं और अब जो अंतिम समय है वो आ गया है और अंत में आपके पास बस 20 से 22 दिन का जो समय बचा है उसका आपको अच्छे से जो सदुपयोग है वो करना है, अच्छे तरह से रिवीजन वगैरह जो है वो कर लेना है। अगर बात करें इसके एडमिट कार्ड की कि आखिरकार एडमिट कार्ड कब आएगा, तो देखिए UppSc जो है लगभग 20 दिन के समथिंग में आपका जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर देता है। यानी कि 15 से 20 दिन जब आपके एग्ज़ाम के रह जाते हैं तो आपका जो एडमिट कार्ड है जारी कर दिया जाता है। तो अभी आपका जो इसका एग्ज़ाम है 11 फरवरी को है, तो अभी कह सकते हैं 22-23 दिन या 24 दिन हैं। तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो सोमवार या मंगल तक जो है जारी कर दिया जाएगा, यानी कि 22-23 तारीख तक आपको इसका जो एडमिट कार्ड है वो देखने को मिल जाएगा। बहुत से लोगों का रहता है कि पता चल जाए कहाँ सेंटर जा रहा है, क्योंकि रिजर्वेशन वगैरह भी कराना रहता है, क्योंकि जाने की समस्याएँ होती हैं, सेंटर यहाँ वहाँ चला जाता है, है ना। ऐसा तो है नहीं कि हर ज़िले में होता है, लेकिन विद्यार्थी तो हर ज़िले से हैं, तो इस वजह से विद्यार्थी उत्सुक रहते हैं कि जल्द से जल्द पता चल जाए तो अपना रिजर्वेशन वगैरह जो है वो टाइम से करवा लें ताकि सीट मिल जाए, आराम से पेपर देने जाएँ। तो आप लोग जो है अपनी तैयारी पे फोकस बनाए रखें एकदम, और निश्चित तौर पर अगले हफ्ते यानी कि सोमवार या मंगल तक आपको इसका जो एडमिट कार्ड है वो देखने को मिल जाएगा। इसके पहले ही हो सकता है आपको देखने को मिल जाए, लेकिन जो अपडेट मिली थी उसके अकॉर्डिंग आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी गई हैं। थैंक यू, मिलते हैं न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, और best of luck for your selection, not for exam. Thank you.